Coefficient of the friction that is point five, but अगर डायमेंशन के लिए बात की है तो यहाँ पे पॉइंट फाइव का कोई मतलब रहेगा नहीं। Determine the dimension of the retaining wall M twenty and F E four point five grade of steel is used. So let's start with the calculation. So very first step is to find the coefficient of earth pressure K and K P. तो K का मतलब होता है one minus sine phi, one plus sine phi, और फ्रिक्शन जो एंगल आपको दिया है internal friction angle that is thirty degree. अगर थर्टी डिग्री देते हैं तो यहाँ पे एग्जाम में आपको काउंट करने की जरूरत नहीं है, याद रख लीजिएगा point thirty three most of case में थर्टी ही आपको देते हैं। अगर कोई चेंज दिया है तो ही आपको ये चेंज करना है, अदरवाइज क्योंकि एग्जाम में आपको टाइम कहीं ना कहीं बचाना है, तो टाइम किस तरह से बच सकता है, इसी तरह से बचने वाला है। और केपी जो होता है वो रिवर्स होता है, उल्टा होता है, one upon point thirty three कर दीजिएगा तो आपको आंसर मिल जाएगा थ्री। तो ये चीज़ हो गई के और केपी, जो वेरी फर्स्ट स्टेप होता है। स्टेप टू नंबर में जो है total height of the retaining wall हमें फाइंड करनी होती है। अब ये टोटल रिटेनिंग वॉल की हाइट का मतलब क्या होता है, एक तो आपको दिया हुआ है कि retain up to the four point five metre. अब 4.5 मीटर जो आपको दिया है वो तो आपको कंसिडर करना है, उसके ज़्यादा आपको डेप्थ ऑफ फाउंडेशन करना है, क्योंकि cantilever retaining wall है तो नीचे कहीं ना कहीं आपको सपोर्ट मिलना चाहिए, तब जाके वो रिटेन होगी। तो ये जो डेप्थ ऑफ फाउंडेशन है वो कितनी होगी, वो यहाँ से फाइंड करने हैं। तो minimum depth of foundation you have to required Q by gamma that is density eighteen जो दिया है, और के का स्क्वायर करना है आपको। के मतलब पॉइंट थर्टी थ्री है, उनका स्क्वायर कर दिया। ये आपको एसबीसी दी है टू हंड्रेड और ये गामा है आपका एटीन। तो इस हिसाब से आपको वन पॉइंट ट्वेंटी फाइव यहाँ पे राउंड फिगर कर दिया है। अगर आपको आंसर इससे कम मिल रहा है तो आप कर लिख सकते हो, बट एग्जाम की पर्पस की जब तक बात है वो राउंड फिगर आपको मैंने बताया है कर देना है। तो 1.25 मीटर कर दिया। तो टोटल मिला के यहाँ पे देख लीजिए डेप्थ ऑफ फाउंडेशन ऐड कर दिया जो आपको कैंटिलीवर पोर्शन था उसमें, तो आपको आंसर मिल जाएगा 5.75 मीटर। अब आगे बढ़ते हैं स्टेप नंबर थ्री की ओर। स्टेप नंबर थ्री जो होता है वो बेस विड्थ का होता है, क्योंकि हमें डायमेंशन ही फाइंड करने हैं। बेस विड्थ जो आपको जो नीचे जो होती है कुछ इस तरह से, तो ये पूरी विड्थ कितनी रखनी है हमें, ये हमें फाइंड करना है। इनको बोलते हैं हम बेस विड्थ। यहाँ पे हम आपकी जो रिटेनिंग वॉल होगी कुछ इस तरह से होगी। ये जो पूरी बेस विड्थ है कितनी रखनी है, तो उनके लिए इक्वेशन आपको याद रखना होगा three by two P upon gamma, three by two P into divide by gamma. तो पी जो प्रेशर वैल्यू है वो सबसे पहले आपको फाइंड करनी है। अब देखो टोटल जो आपको हाइट मिल रही थी, टोटल हाइट क्यों रिक्वायर्ड है वो मैंने आपको बताया, और टोटल हाइट जो है आपने five point seventy five find out की हुई है।
के वन बाई थ्री लिख सकते हो या पॉइंट थर्टी थ्री लिख सकते हो, दोनों का आंसर सेम ही होने वाला है। तो इस हिसाब से आपको आंसर मिल जाएगा आपको हंड्रेड किलो न्यूटन। अब यहाँ मैं पी की बात कर रहा हूँ तो ये इक्वेशन या याद कर सकते हो या तो आप ट्रायंगुलर फॉर्म से याद कर सकते हो, क्योंकि ये प्रेशर वैल्यू होती है, ये एच होता है। प्रेशर का मतलब क्या होता है, के ए गामा इंटू एच होता है। अब जो ये जो प्रेशर फोर्स है वो होता है एक्चुअली आपका total area of this triangle. तो इनका एरिया अगर करोगे तो वन हाफ बेस, बेस जो है वो P K into sorry base जो होगा आपका के गामा इंटू एच, और इसके साथ एच एक और मल्टीप्लाई होगा तो ये हो जाएगा एच स्क्वायर। तो वो आपकी मर्जी है, आप जैसे चाहो सेट कर सकते हो अपने दिमाग में। तो हंड्रेड किलो न्यूटन आपको प्रेशर फोर्स मिल रहा है, that is important and that put in the this equation you get the round figure answer is three metre. Two point something मिल रहा होगा, मैंने राउंड फिगर उनको कर दिया है। तो ये हो गया आपका total width of the this section और से बेस विड्थ। अब फोर्थ जो होता है वो होता है आपका टो विड्थ। अब टो विड्थ कितना रखते हैं, एक होता है हिल और एक होता है टो। तो टो विड्थ वन थर्ड रखते हैं, कितना रखते हैं, वन थर्ड, जो भी आपको बेस विड्थ मिली बी, तो इस हिसाब से आपको आंसर मिल जाएगा वन मीटर। नेक्स्ट स्टेप है ऑफ the base slab. अब यहाँ पे मैंने क्या किया, विड्थ फाइंड कर दिया है, ये आपका डेप्थ जो है या थिकनेस जो है वो हमें फाइंड करनी है। वहाँ पे आपके पास दो ऑप्शन है, इन दोनों के बीच में आपको आंसर को रखना है। आपका एच बाई ट्वेल्व हो सकता है या एच बाई फिफ्टीन हो सकता है। तो एच जो आपने ऑलरेडी फाइंड किया है फाइव पॉइंट सेवेंटी फाइव, उससे डिवाइड बाई ट्वेल्व कर दीजिए एक बार और एक बार फिफ्टीन कर दीजिए, तो आंसर मिल रहा है point forty eight point thirty eight. अब इन दोनों के बीच में कोई भी आप आंसर पुट कर सकते हो, पॉइंट फोर, पॉइंट फोर्टी फाइव या कोई भी, ओके, बट इन दोनों के बीच में आपको आंसर पुट करना है। तो हमने कंसीडर किया है पॉइंट फोर्टी फाइव मीटर, ओके। तो ये आपको कंसीडर आप पॉइंट फोर भी कर सकते हो, बट यहाँ पे मैंने फोर्टी फाइव एज्यूम किया है, पॉइंट फोर्टी फाइव मीटर। अब बात करते हैं thickness of stem at the base. अब थिकनेस कितनी हम रखेंगे एट the base का मतलब क्या है, ये है आपका पूरा स्टीम और या ये जो थिकनेस है वो आपको फाइंड करनी है। तो वो हम एक्चुअली फाइंड करेंगे थ्रू the moment कि यहाँ पे मोमेंट कितनी आ रही है बेस में, उस हिसाब से हमें फाइंड करनी होगी। तो सबसे पहले तो ये टोटल 5.75 मीटर है, उसमें से आपको करना क्या है, ये वैल्यू डिडक्ट करनी है। तो इनके लिए सबसे पहले 5.75 माइनस पॉइंट फोर्टी फाइव जो थिकनेस हमने यहाँ पे ली थी, कंसीडर की थी, वो हमने माइनस कर देनी है, तो मतलब 5.30 की हाइट मिल जाएगी। अब हम बात करते हैं प्रेशर फोर्स। तो प्रेशर फोर्स ऑलरेडी हमने काउंट किया था, बट वो जो प्रेशर फोर्स था वो था अप टू 5.75 मीटर हाइट पर। अभी हमें चाहिए क्या, 5.3 मीटर हाइट पे। तो वो ही सेम प्रोसेस आप डायरेक्टली लिख सकते हो, one by two into K into gamma H square. या तो मैंने जो प्रोसेस बताया, पहले प्रेशर फाइंड करिए फिर एरिया फाइंड करिए उनका प्रेशर डायग्राम का, इस डायग्राम का, तो आपको आंसर मिल जाएगा 85। फिर से मैं बताता हूँ, K point thirty three gamma 18 5.3 आपका एच हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे हमने कंसीडर किया है 5.3। तो और इन ये जो आपका प्रेशर वैल्यू मिला तो one by two into base into height, तो वन बाई टू लिया, फिर बेस, बेस जो है आपका प्रेशर है 32 और हाइट जो है 5.3 है, इस हिसाब से आपको 85 प्रेशर फोर्स मिला। अब ट्रायंगल का सीजी होता है वन थर्ड पर, बेस से वन थर्ड, तो मोमेंट कितनी होगी, फोर्स इंटू परपेंडिकुलर डिस्टेंस, तो ये यहाँ पे सीजी आपका मिल जाएगा 5.3 डिवाइड बाय 3, तो फोर्स है 85, 5.3 डिवाइड बाय 3, तो यहाँ से आपको वैल्यू मिल जाएगी 150 किलोन्यूटन इंटू मीटर। तो ये मोमेंट आपको रेजिस्ट करनी है टू डिफाइन this thickness, तो ये थिकनेस आपको मिल जाएगी, कहाँ से मिलेगी, point one three eight F C K B D square, जो हम एम यू लिमिटिंग यूज करते हैं for the F E four one five. तो चलिए वही मैंने बात की point one three eight F C K B D square, but factor moment चाहिए इसलिए 1.5 से मल्टीप्लाई कर दिया तो राउंड फिगर में 225 किलोन्यूटन इंटू मीटर, जो हमें मोमेंट रेजिस्ट करनी होगी यहाँ पे लिख दी, एफ सी के वैल्यू 20 लिख दी, बी जो होता है वो स्लैब जब भी डिजाइन करते हैं तब हम 1000 लेते हैं विड्थ, तो ये चीज़ आपको कंसिडर करनी है। इस हिसाब से आपको डी स्क्वायर इक्वल टू क्या हो जाएगा 225 ten raise to six divide by ये जो टर्म्स है वो point one three eight twenty and thousand, ये चीज़ नीचे आ जाएंगी तो आपको आंसर मिल जाएगा 285 एम एम। तो 285 तो राउंड फिगर है नहीं, इसलिए राउंड फिगर करने के लिए हम डेप्थ प्रोवाइड करते हैं 300 एम एम। तो कैपिटल डी मतलब कि पूरा जो विदाउट ये जो चीज़ आई डी, वो आपका इफेक्टिव डेप्थ कहलाता है। ये आपको एडिशन करना है आपको 50 एम एम, तो आपको कैपिटल डेप्थ मिल जाता है जिसमें आपका कवर भी शामिल हो जाता है, इसलिए 350 हमें कंसीडर करना होता है कैपिटल डी। तो ये चीज़ हो गई 350 की। अब ये जो स्टीम है उसका ऊपर जो हम रखते हैं वो 0.2 का रखते हैं, तो यहाँ पे तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ये 0.2 मीटर में लिखा है, 0.35 अगर लिखते हैं मीटर में तो 0.35 लिख सकते हो। अब width of the heel, heel मतलब क्या है यहाँ पे, ये ऑलरेडी हमने चीज़ फाइंड कर ली थी 1 मीटर की, ये हील की हमें फाइंड करनी है। तो किस हिसाब से फाइंड करते हैं, ये टोटल हमारे पास 3 मीटर है, उसमें से ये चीज़ पॉइंट वन निकल सॉरी वन मीटर निकल गई, उसमें से ये पॉइंट थर्टी फाइव और निकल गया, तो ये जो रिमेनिंग पोर्शन है रेक्टेंगुलर जो दिखाया है मैंने जानबूझकर, वो आपको मिल जाएगी and that is nothing but 1.65 metre. तो ये पूरे डायमेंशन यहाँ पे लिखे हुए हैं, 5.3, 1.65, 0.45 की हमने ली थी। और ये जो होती है वो सीयर की होती है जनरली फॉर the Cantilever retaining wall जो हम प्रोवाइड करते हैं, ये डायमेंशन आप डायरेक्टली एज्यूम करके लिख सकते हो, पॉइंट फोर या पॉइंट फोर्टी फाइव डेप्थ लिख सकते हो, यहाँ पे पॉइंट फोर्टी फाइव, यहाँ पे आप वही डेप्थ लिख सकते हो, कंसिडर कर सकते हो। बट यहाँ पे डायमेंशन फाइंड करने की ज़रूरत नहीं होती है सीआर की, क्योंकि वो बस कैंटिलीवर पोर्शन है, यहाँ पे और कोई सपोर्ट नहीं है, इसलिए हम उनको और ज़्यादा मजबूताई देने के लिए, स्ट्रेंथन करने के लिए सीयर की प्रोवाइड करते हैं, जो सीयर में फेल ना हो इसलिए। ये टो है, टो का वन मीटर आपको मिल गया था, फोर मीटर आपको, सॉरी यहाँ पे फोर पॉइंट फाइव मीटर होना चाहिए, तो फोर पॉइंट फाइव मीटर है, यहाँ पे आप यह थोड़ा चेंज कर दीजिएगा, ग्राउंड के ऊपर फोर पॉइंट फाइव मीटर था। तो ये जो रिमेनिंग पोर्शन है वो आप काउंट कर सकते हो चाहो तो, नहीं तो बताने की कोई ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे बस एक मिस कर गया था फोर पॉइंट फाइव मीटर, वो आप कंसिडर कर लेना। ये पॉइंट थर्टी फाइव जो आपने विड्थ फाइंड की है वो, और ये पॉइंट ट्वेंटी टू मीटर जो आपको मैंने बता दिया, ये टॉप विड्थ कहते हैं इनको, यहाँ पे इनको कहते हैं बॉटम विड्थ। तो ये रहा क्वेश्चन नंबर आपका थ्री बी।